नमस्कार। प्रिय मित्रों, मैं गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा सेशन है कौन सा रत्न वर्ल्ड क्लास क्वालिटी, कौन सा रत्न किस देश से आता है, और साथ साथ मैं प्रत्येक रत्न को आपको लाइव कैमरे पर दिखाऊंगा, उसकी क्वालिटी बताऊंगा और साथ ही साथ में कौन सी माइंस किस कंट्री में सबसे बेहतर होती है। यदि आप रत्न खरीदने के शौकीन हैं, आप रत्न धारण करते हैं या करना चाहते हैं तो आपको जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों, लाइव आपको दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त समस्याओं का समाधान चाहते हैं या बहुत अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठी बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में भेजी जाती है। चलिए विषय को आगे बढ़ाते हैं। ये देखिए आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, इस समय पूरे वर्ल्ड में सबसे अच्छा जो माणिक है वह मोजाम्बिक से आता है, साउथ अफ्रीका से आता है। साउथ अफ्रीका में दो माइंस हैं, तो देखिए आप देख रहे हैं। और सबसे बेहतर जो माणिक की माइंस है बर्मा में है, लेकिन वह माणिक इस समय ना के बराबर बहुत कम मार्केट में उपलब्ध है। तो इसमें जाम्बिया में देखिए आप, मोजाम्बिक में जितना साफ़ सुथरा पत्थर होगा, दाग धब्बे नहीं होंगे, उतना महंगा हो जाएगा। जो क्वालिटी मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह क्वालिटी मध्यम मध्यम श्रेणी का यह पत्थर है। और दूसरा आप ये देखिए, ये इंडियन माणिक है, ये भारतीय माणिक है, इंडियन माइंस है। ये भी अच्छा माणिक होता है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा चमकदार नहीं होता, ट्रांसपेरेंस नहीं होता, थोड़ा सा साउथ अफ्रीका के मुकाबले हल्का सा भद्दा होता है, लेकिन अगर नो ट्रीटमेंट है तो रिजल्ट बहुत अच्छे हैं इसके। तो दो माइंस माणिक की। अब ये मोती देखिए, वैसे तो मोती की खेती आजकल होती है, लेकिन फिर भी अगर आप मोती खरीदना चाहते हैं तो सबसे बेहतर मोती ये देखिए आप स्क्रीन पर, इसको बोलते हैं साउथ सी। और दोस्तों वैसे मोती बसरा से आता है, पूरे वर्ल्ड में नंबर एक, एक से डेढ़ लाख का पीस पड़ता है। बसरा का मोती सबसे बेहतर होता है। तो मोती खरीदना है तो बसरा का मोती या साउथ सी, दो ऑप्शन मैं आपको देता हूँ। अब दोस्तों ये मूंगा आप देखिए, इंडियन मूंगा और इटालियन मूंगा। अगर आपको मूंगे में बहुत अच्छी वैरायटी चाहिए तो आप इटालियन मूंगा ही खरीदें। इटली से सबसे बेहतर मूंगा आता है। पन्ना आप देखिए, ये पन्ना बहुत टेढ़ी खीर है। इस समय सबसे बेहतर पन्ना जाम्बिया से आता है। जाम्बिया का माल नंबर एक का है। ये आप स्क्रीन पर देखिए, मध्यम दर्जे का ये पन्ना है, इस तरह का होता है। ध्यान से देखिए, जितना साफ सुथरा होगा, जाले नहीं होंगे, काले धब्बे नहीं होंगे, निशान नहीं होंगे, उतना महंगा हो जाएगा। जितना माल डाउन होगा, ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, उसमें चमक नहीं होगी, उसमें कलर नहीं होगा, उतना ज़्यादा सस्ता हो जाएगा।
पन्ना रूस से भी आता है, लेकिन सबसे ज़्यादा पन्ना इस समय पूरी दुनिया भर में केवल जाम्बिया का ही पन्ना प्रचलन में है। एक पन्ना कोलंबियन होता है दोस्तों, एक पीस मेरे पास है, देखिए मैं रखता नहीं कोलंबिया का पन्ना। इसमें कोलंबिया पन्ने में कलर नहीं होता, कलर कम होता है, इसलिए रिजल्ट भी बहुत अच्छे नहीं होते, इसमें शिकायतें आती रहती हैं। अब नंबर पड़ता है पुखराज का। पुखराज इस दुनिया में सबसे बेहतर श्रीलंका से आता है। यदि आप महंगा पुखराज खरीदना चाहते हैं तो आप गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड रत्न ही खरीदें। सबसे अच्छा पुखराज पूरी दुनिया भर में सिलोन से आता है। ये इस तरह का माल होता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। जितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंस होगा, जितना कलर अच्छा होगा, जितना उसमें दाग धब्बे नहीं होंगे, उतना महंगा हो जाएगा। और यदि रत्न में कोई दोष है तो वह रत्न थोड़ा सस्ता हो जाता है। या आप श्रीलंका का माल है सारा, इसको बड़े आराम से आप देखिए एक एक पीस। दोस्तों, जहाँ तक फायर ओपल की बात है, शुक्र का रत्न फायर ओपल यह सबसे अच्छा ऑस्ट्रेलिया से आता है। जितना ज़्यादा वाइट होगा उतना महंगा हो जाएगा। वाइट पर फायरिंग होगी, ग्रे पर फायरिंग थोड़ा सस्ता होता है, लेकिन जितनी ज़्यादा फायरिंग इसमें वाइट पर होगी उतना ज़्यादा महंगा हो जाएगा। और ये फायर ओपल ऑस्ट्रेलिया का पत्थर है। अगर आप फायर ओपल ख़रीदना चाहते हैं तो ऑस्ट्रेलिया का फायर ओपल ही खरीदें, सबसे बेहतर माइंस वहीं पर होती है। ये देखिएगा आप, आराम से देखिए, पहचान कीजिए इसकी। दोस्तों, नीलम सबसे बेहतर कश्मीर से आता है, लेकिन आजकल मार्केट में वो चीज़ नहीं है। नंबर दो पर श्रीलंका का नीलम सबसे बेहतर होता है। Verify of corundum, government lab certified ही आपका स्टोन होना चाहिए। और ये आप टेस्ट देखिए, श्रीलंका का नीलम बेहद चिकना पत्थर होता है। कलर इसमें आसमानी आता है और डार्क आता है। प्राइस के हिसाब से कलर चलता है, लेकिन श्रीलंका का जो पत्थर है वो एकदम चमकदार होता है। जितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंस होगा, जितना ज़्यादा कलरफुल होगा, साफ़ सुथरा होगा, उतना महंगा हो जाएगा। जितना डल पत्थर होगा, चमक नहीं होगी, कलर कम होगा, उतना सस्ता हो जाएगा। दोस्तों, गोमेद श्रीलंकन नंबर एक का है और लहसुनिया ईरान से सबसे बेहतर आता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बहुत संक्षेप में मैंने आपको सभी जो रत्न थे, कौन सा रत्न किस कंट्री से आता है, यह बताने का प्रयास किया और साथ-साथ आपको रत्न दिखाए भी ता, ताकि आपको रत्न खरीदते समय इजी हो जाए, आसानी हो जाए। और दोस्तों, कामना करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब my channel. मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी-छोटी पर बेहद शानदार रत्नों के साथ भविष्य में भी वो मुस्कुराते हुए। तब तक के लिए नमस्कार।